पांचवें चरण में हुई फर्जी वोटिंग, महिला से जबरदस्ती डलवाया गया वोट। समाजवादी पार्टी ने शेयर किया वीडियो, कर डाली सख्त कार्रवाई की मांग। लोकसभा चुनाव के पांचवें चरण की वोटिंग के दौरान कई दिग्गजों ने वोट डाला। बल्कि पांचवें चरण की वोटिंग को देखते हुए Rahul Gandhi रायबरेली पहुंचे थे और उन्होंने रायबरेली पहुंचने पर सबसे पहले पिपलेश्वर हनुमान मंदिर में प्रार्थना की थी। इसके बाद रायबरेली के एक पोलिंग बूथ पर पहुंचकर जायजा भी लिया था। बता दें, Rahul Gandhi दिल्ली में वोटर हैं, लेकिन रायबरेली सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार हैं। लेकिन यूपी में पांचवें चरण की वोटिंग के दौरान कई जगह हंगामे और फर्जी वोटिंग की भी खबरें सामने आई। बल्कि सोशल मीडिया पर कई वीडियो भी वायरल हो रही हैं। ऐसा एक वीडियो फतेहपुर लोकसभा की जहानाबाद विधानसभा का भी वायरल हो रहा है, जहां एक महिला ने फर्जी तरीके से वोट डालने का आरोप लगाया है। महिला का आरोप है कि उससे जबरदस्ती वोट डलवा दिया गया। सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे वीडियो में महिला का कहना है कि वो समाजवादी पार्टी को वोट डालने आई थी, लेकिन जबरदस्ती उससे बीजेपी में वोट डलवा दिया गया। इस वीडियो को समाजवादी पार्टी ने शेयर किया और लिखा है कि फतेहपुर लोकसभा की जहानाबाद विधानसभा में बूथ संख्या 197 पर पीठासीन अधिकारी द्वारा महिला मतदाता से डलवा दिया गया गलत वोट। चुनाव आयोग संज्ञान ले, निष्पक्ष मतदान सुनिश्चित हो। चलिए अब आपको वो Viral Video दिखाते हैं और सुनाते हैं कि आखिरकार महिला ने क्या और कैसे गंभीर आरोप लगाए हैं।
हम जब नहीं जान रही है तो हमका हाथ पकड़ के नहीं साइकिल वाले में डाल का ऊपर वाले में। हाँ। जैसे साइकिल ऊपर बनी, हाँ। और नीचे वाले वो खाने बगल में डाले का है।
हम्म।
और वो मने डरवा से हमका बीच वाले में डरवा दी। हाँ। कमल में।
अच्छा।
हाँ, तो जबरदस्ती हमारा हाथ और जब ने खबर ना मोटा मोटा तो वो पकड़ के हमारा हाथ उसमें डरवा दिया।
को डरवा? अच्छा।
हम कहते कि हमारे नहीं जानते हैं तो तुमको ये कहना चाहिए कि जहाँ तुम्हारी मर्जी हो तहाँ डालिए।
हाँ। हम्म।
तो वो अपन जबरदस्ती हमारा हाथ पकड़ के डरवा दिया।
हाँ।
मारक रहा दो चार चटकाना सारे के।
चुप रहा।
हाँ,
तब हम डर दिए। जबरदस्ती। अब फिर कहा था इसकी आपको देखिए
हाथ पकड़ने वाले साले को।
किसमें डाला हो तुम। तो हम देखा तो कहा था कि वो मत देखता हूँ कमल आ गया।
हाँ। हाँ।
हाँ, मशीन में कमल बन गयो।
हाँ, कमल बन गया मशीन में। कहा आपको देखिए किस में डाला था, हम उसमें देखे तो वो कमल बन गया है।
हाँ।
साइकिल बन भी नहीं भैया जाए हमको डाले कराए।
ठीक ठीक। ठीक ठीक।
इस वीडियो के वायरल होने के बाद अब चुनाव आयोग के साथ साथ स्थानीय प्रशासन पर भी कई तरह के गंभीर आरोप लग रहे हैं। बल्कि समाजवादी पार्टी ने वीडियो शेयर करते हुए चुनाव आयोग से आरोपियों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की मांग भी की है। तो ये रायबरेली में भी फर्जी वोटिंग करवाने के आरोप समाजवादी पार्टी ने अधिकारियों पर लगाए हैं। समाजवादी पार्टी ने रायबरेली लोकसभा की ऊंचाहार विधानसभा में बूथ संख्या 7 पर पीठासीन अधिकारी द्वारा खुद ही बुजुर्ग मतदाताओं के वोट डालने का आरोप लगाया है। बाकायदा समाजवादी पार्टी ने एक्स पर पोस्ट शेयर करते हुए ये गंभीर आरोप लगाए हैं। सोशल मीडिया पर तमाम फर्जी वोटिंग की खबरें वायरल हो रही हैं। कई राजनीतिक दलों ने फर्जी वोटिंग के आरोप भी लगाए हैं। अब ऐसे में देखना होगा कि चुनाव आयोग इन पर क्या एक्शन लेता है और लापरवाही करने वालों पर क्या और कैसी कार्रवाई होती है, क्योंकि मामला गंभीर है। और जिस तरह से सोशल मीडिया पर इस महिला ने आरोप लगाए हैं वो भी कई तरह के गंभीर तरह की चुनौती चुनाव आयोग के सामने पेश करता भी है, क्योंकि चुनाव आयोग निष्पक्ष वोटिंग का लगातार आश्वासन देता है और ये बात वो लगातार बोलता भी है। लेकिन जिस तरह से फर्जी वोटिंग के आरोप समाजवादी पार्टी ने लगाए हैं, ये भी गंभीर मसला है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। अपडेट्स के लिए बने रहिए Oneindia Hindi के साथ।